Hello my YouTube family, welcome back to our new blog. कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं भी अच्छी हूँ और आ गई हूँ मैं जिम में अपना वर्कआउट करने। और अभी मैं वार्म अप के लिए साइकिलिंग कर रही हूँ, जो कि बेस्ट होता है क्योंकि तुरंत से आओ तो एक्सरसाइज नहीं स्टार्ट करते हैं, वार्म अप ज़रूर करना चाहिए। तो मैं दस मिनट करती हूँ साइकिलिंग और यहाँ पर भी बिल्कुल थक के हो जाती हूँ चूर, दस मिनट खूब अच्छे से करती हूँ। उसके बाद से मैंने किया रनिंग और रनिंग मैंने खैर सूट नहीं किया, दस मिनट मैंने रनिंग भी किया। उसके बाद से अभी मैं डंबल लेकर के स्पॉट्स लगा रही हूँ और इसके मैं चार सेट करती हूँ। चार सेट करने के बाद आ, मतलब एक एक सेट करने के बाद मैं करती हूँ ट्विस्टर, ठीक है, इसको कहते हैं ट्विस्टर, जो कि पेट का जो एरिया है, साइड एरिया और पेट की चर्बी जो है ख़त्म होती है। इसको मैंने आप लोगों को बहुत टाइम पहले एक्सरसाइज में भी बताया था। अगर मतलब यहाँ जिम में तो पूरी मशीन ही होती है ट्विस्टर की, ऐसे आप घर में भी कर सकते हैं अपनी बॉडी को ऐसे ही दोनों तर, मतलब चारों तरफ ऐसे कर सकते हैं, एक साइड से उधर से पूरा मूव करते हैं और एक साइड से इधर से पूरा मूव करते हैं। तो बहुत अच्छे से ना साइड का और जो फैट है पेट का वो बहुत अच्छे से ख़त्म होती है वहाँ की चर्बी। उसके बाद से कुछ एक्सरसाइजेस मैं इसलिए दिखा रही हूँ ना आप लोगों को, अभी जो मैं कर रही हूँ ये यहाँ पे मैंने एक रखा हुआ यहाँ पे होता है जिम में, जैसे आपके पास जीना होगा, ठीक है, तो आप जीने पर भी कर सकते हो, या फिर बाहर एरिया में चबूतरा बना होता है ना एक सीढ़ी भर को, तो उस पर ऐसे आप चढ़ उतर सकते हो बिल्कुल रनिंग की तरह। ये बहुत बहुत बेस्ट एक्सरसाइज है, बहुत ही अच्छा। इससे आपका टमी ख़त्म होता है, आपकी पूरी बॉडी का फैट ख़त्म होता है। आप लोग देख सकते हो मेरा बहुत सारा वेट कम हो गया है, बिल्कुल से जो पेट है वो भी काफ़ी ख़त्म हो गया है, थोड़ा बहुत हल्का सा रह गया है। और उसके बाद से साइड का भी और बॉडी भी कितनी अच्छी हो गई है। और आप लोग ये वाला भी कर सकते हो एक्सरसाइज, ठीक है, ज़रूरी नहीं आप इस पे चढ़ के ही करो, आप ऐसे नॉर्मल खड़ा होकर के भी कर सकते हो, क्रॉस क्रॉस में एक साइड इधर से एक साइड इधर से। तो इससे ना साइड का और जो बेली फैट है वो भी बर्न होता है। और ये बहुत टाइम पहले जब मैं पहले एक्सरसाइज करती थी तो उस टाइम में ये मेरे साथ करती थी। देखिए ये अभी भी वैसे ही है और मैं काफ़ी स्लिम हो गई। तो ये खैर उतना ज़्यादा मतलब डाइट वगैरह पे उतना ध्यान नहीं देती हैं। मेन ना एक्सरसाइज का डाइट ही होता है, सॉरी एक्सरसाइज का बोल रही हूँ, weight loss का। weight loss में मेन जो होता है ना वो डाइट का ही होता है, उसके बाद से सेकेंड नंबर पर होता है एक्सरसाइज। दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट है weight loss की जर्नी में। अगर आप ये दोनों अच्छे से फॉलो नहीं करेंगे तो आप मतलब कुछ भी करते रहो जाओ, फिर आपका कुछ भी नहीं होने वाला है, वेट कम नहीं होगा फिर बिल्कुल भी। और यहाँ पे देखिए मैं गर्मी से एकदम पस्त हो जाती हूँ, इतनी भयंकर वाली गर्मी लगती है ना, पूछो ही ना। बहुत सारा एक्सरसाइज किया, वो सब मशीन वाला एक्सरसाइज था तो क्या ही दिखाना जो कि आप कर नहीं सकते। मैं वही एक्सरसाइज दिखाई हूँ जो आप घर पे कर सकते हैं, आप ये सब एक्सरसाइजेस कर सकते हैं। अभी देखिए मैं प्लैंक कर रही। लास्ट में इस एक्सरसाइज को करके फिर एंडिंग करते हैं एक्सरसाइज की, ठीक है। इसको एक मिनट ऐसे रोकते हैं पंजे पर और इधर हाथों के केहुनी के बल रोकते हैं। बीच में पूरा स्पेस होना चाहिए। आप एक मिनट करना, एक मिनट कर ही नहीं पाओगे, जिनकी हैबिट नहीं होगी ना वो एक मिनट नहीं कर पाएंगे। कौन कौन ये वाला एक्सरसाइज प्लैंक जो है कौन कौन कर लेता है कमेंट में ज़रूर बताना। मैंने ये बहुत पहले आप लोग को बताया भी था एक्सरसाइज करने को, इसे ज़रूर करना चाहिए। इससे पूरी बॉडी का टोन, वो पूरी बॉडी टोन होती है, पूरी बॉडी का फैट भी जाता है और स्पेशली पेट का बहुत ज़्यादा जाता है। उसके बाद से इसको करने के बाद फिर मैं ऐसे ये वाला करती हूँ पुशअप, और उसके बाद से फिर से इसका ना प्लैंक का जो होता है तीन सेट करते हैं, एक एक मिनट का तीन बार, मतलब ऐसे रोके रखते हैं अपनी बॉडी को। बहुत अच्छी एक्सरसाइज है। ये सब एक्सरसाइज मैं इसलिए दिखाई हूँ कि आप इसको कर सकते हैं, अपने एक्सरसाइज में शामिल करें इसको। कई लोग का कहना है कि weight loss नहीं हो रहा है, तो आप थोड़ा सा रूटीन को चेंज करिए। आखिर सब कुछ आप फॉलो कर रहे हो, क्यों नहीं हो रहा है ना, कुछ कहीं मिस्टेक हो रहा है, इसी वजह से नहीं हो रहा है, ठीक है। और एक सिस्टर का कमेंट आया था, उनका मैं अभी ढूंढ रही हूँ, पता नहीं किस वीडियो पे उन्होंने कमेंट किया था, मिल नहीं रहा है उनका। तो उनका कहना है कि मैं ये सब कुछ अफोर्ड नहीं कर कर सकती, थोड़ा सा उनका प्रॉब्लम है घर पे, मतलब आर्थिक स्थिति जो है। तो आपके लिए ना डियर, अगर आप वीडियो देख रही हैं तो आपके लिए तो बत्तीस बार बेस्ट है, क्योंकि उसमें आपके घर जो भी खाना पीना है वही खा करके आपको सिर्फ खाना चबा कर खाना है। बत्तीस बार चीव करके आप खाइए, हर एक बाइट को आपके लिए बेस्ट है। बाकी अगर आप डाइट वगैरह करना चाहती हैं तो डाइट वगैरह में तो खैर खर्चे थोड़ा सा लगेंगे, क्योंकि थोड़ा सा इसका डाइट का खर्चा आता है, तो आप बोली हैं कि नहीं कर पाएंगी, तो आप बत्तीस बार करिए, बेस्ट है। जो लोग भी थोड़ा आर्थिक प्रॉब्लम है तो डाइट वगैरह नहीं ले सकते, कुछ पैसे नहीं खर्च कर सकते, उनके लिए बत्तीस बार बेस्ट है। घर का ही खाना खाकर आप चबा कर खाइए, अच्छा खासा weight loss होगा।
हेलो तो मैं लेके आ गई हूँ अपना दाना पानी। <laughs> दाना पानी। और ये मेरा लंच है, दोपहर में इसको लूँगी क्योंकि अभी जस्ट मैंने बनाया है, चिया पुडिंग है। और आज भी मैंने टाइटल से पता चली गया होगा, आज भी मैंने सॉल्ट फ्री किया है हफ्ते में दो दिन, क्योंकि मुझे वेट बढ़ाना नहीं है। जब हम करने, जब हमें ये सब करने में मज़ा आ रहा है और अपने वेट को लेके इतना ज़्यादा हम एक्टिव हैं, तो फिर लापरवाही किस लिए करना, क्यों वजन बढ़ने देना है, है ना। आप नहाओ, आ रही हूँ तो इसीलिए। और मैं रियली बताऊं तो मुझे बहुत बहुत मज़ा आ रहा है अपने लिए कुछ करना, सच में। मैंने चिया पुडिंग बना लिया है इसमें, और चिया पुडिंग की रेसिपी मेरे चैनल पे है, आप लोग विजिट करिए, देख सकते हैं। और वैसे भी आप लोग को पता चलेगा क्योंकि ना जाने कितनी बार मैंने शेयर कर दिया है इसकी रेसिपी। और ब्रेकफास्ट में मैं ले रही हूँ फ्रूट्स, एप्पल ले लिया है, आधा तो मैं खा गई किचन में ही, और इसको मैं खाऊंगी, ये है सल शरीफा। ये इतना मज़ेदार है ना, माय गॉड, आप देख सकते हैं ये पक के कैसे फट गया है बीच में, ये देखिए अभी ये निकल जाएगा।
इतना पक गया है ये। <laughs> इतना मीठा, इतना यमी, इतना मस्त स्वादिष्ट है ना, क्या ही बताऊँ। ओ माय गॉड, आप देख सकते हैं। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत ज़्यादा। कितना जुसीला है ओ my God, yummy yummy. Weight loss ने मुझे हेल्दी डाइट लेना सिखा दिया। ये फ्रूट्स वगैरह मुझे पसंद ही नहीं था। सेब तो मैं कभी खाती नहीं थी, बट तो अभी फेवरेट हो गया मेरा। <laughs> पपीते नहीं खाती थी, अभी सब खाती हूँ। सैलेड में कभी हाथ नहीं लगाती थी, अभी सैलेड भी, अभी ऐसा होता है ना, खाना खाती हूँ, सैलेड किसी दिन नहीं लेती हूँ ना तो अधूरा अधूरा सा लगता है। ऐसा लगता है कि क्या नहीं, मतलब क्या छूट गया नहीं खा रही। सब चीज़ की मतलब एक हैबिट हो गई है अब। नहीं करती हूँ वो चीज़ तो अजीब लगता है। ये ये आप देख सकते हैं। अरे बाप रे बाप। <laughs> इसको जब मैंने लिया तो मेरी बॉडी में एकदम फिटिंग। <laughs> ये हाथ वगैरह आप देखिए कितना लूज हो गया है ये। ये हाथ वगैरह कितना लूज हो गया है। और तब एकदम बिल्कुल टाइट से होता था मेरे शरीर में ये जब मैंने लिया था तो। पूछो ना। दाल वगैरह नहीं पसंद था। सूखी सब्जी हो या गीली हो, उसी से मैं चावल सब्जी सब खा जाती थी। <laughs> मेरे weight loss ने मुझे क्या बनाया, एक मिसाल बना दिया <laughs> जो आप लोगों के भी काम आ रहा है ना। आप लोग मुझे देख करके एनर्जेटिक होते हो, है ना। आपके अंदर एक जोश आता है, एक एनर्जी आता है कि दीदी ने इतना किलो अपना वजन कम किया, 106 किलो से अभी मैं इतना हो गई, तो हम क्यों नहीं कर सकते, है ना। ये है। बेटी आज घर पे है, उसका 2 बजे से स्कूल है और जस्ट नहा के मैं आ गई हूँ, अभी कंघी वंघी भी नहीं किया। कपड़े धुली हूँ और कपड़े डाल के आ गई, इन लोगों को खिला पिला दिया। और बेटी बाथरूम में है, उसका बाल धुलना है, मुझे जाना है उसके पास, मतलब हेयर वॉश करना है, वो कराती हूँ, उसको सिखाती हूँ मैं। नहाने का तो नहा लेती है लेकिन अच्छे से हेयर वॉश नहीं कर पाती। एक बार उसको करा करके सेकेंड टाइम मैं जाके अच्छे से वॉश कर देती हूँ कि वो भी सीख लेगी और हम अपना अच्छे से साफ कर देंगे। बच्चों को सारे काम सिखाने चाहिए। जैसे इत्तेफाक आप कहीं जा रहे हो 2-4 दिन के लिए घर से बाहर, तो बच्चों को तो इतना काम तो आना ही चाहिए कि अपना एक जोड़ी शरीर पर जो कपड़ा है, अपना अंडरगारमेंट्स है, एक कपड़ा है, कपड़ा ना भी धुले तो भी 3-4 दिन अगर रख देंगी तो भी चलेगा, लेकिन वो भी आदत डालनी चाहिए कि एक सेट अपना कपड़ा धुल सके, नहा सके, खाना लेकर खा सके। ये सब चीज़ों का आदत डलाना चाहिए बिल्कुल से। वो नहीं करना चाहिए नहीं जाने दो बच्चा है हम नहीं काम कराएंगे, ऐसा नहीं है। सभी को काम आना चाहिए, जेंट्स हो या लेडीज़ हो। मैं वेट दिखाना है आप लोगों को।
आज की वीडियो में दिखा देंगे अपना वेट कितना कम हुआ, कितना घटा भी बढ़ा भी, पता है? घटा बढ़ा फिर घटा, ऐसे हुआ। अगर थोड़ा सा मैं लापरवाही नहीं की होती ना तो पाँच छः किलो मेरा वज़न कम हुआ होता। इस सप्लीमेंट से और जो कुछ भी मैंने डाइट वर्कआउट जो भी किया मैंने। बट जो भी हुआ ठीक है, क्या ही करना है, अब तो मेरा कम ही हो गया है। खाली इंचेस लॉस करने हैं। हाथ भी मेरे पतले हो रहे हैं, पता है? मैं देख रही हूँ, पहले से मेरे हाथ काफ़ी पतले हुए हैं। इंचेस ही कम करना है ये वाला, तो इसी का मैं वर्कआउट करती हूँ ज़्यादातर। और इसी के साथ साथ थोड़ा पेट का भी कर लेते हैं कि पेट थोड़ा और सभी चिप और चिपक जाए। तो चलिए ठीक है, लंच शायद मैं आप लोगों को खाते पीते ना दिखा पाऊँ, ठीक है। लंच में चिया पुडिंग लिया, ये देख सकते हैं, मतलब लंच में चिया पुडिंग ही लूँगी, शाम को सेक वगैरह देखेंगे ले लेंगे। ब्रेकफास्ट में मैंने फ्रूट लिया। तो ये है सॉल्ट फ्री का डाइट, बेस्ट वाला डाइट। जिस दिन सॉल्ट फ्री करें फास्ट की तरह करें, ज़्यादा खाए पिए ना।
सो गाइस, तो यहाँ पे मैं कर रही हूँ अपनी प्रिंसेस को रेडी, मेकअप शेकअप कर रही हूँ। ये इतना अनकंफर्टेबल होती है ना मेकअप करवाने में, क्योंकि करवाती नहीं है कभी, और इसीलिए मैं बोलती हूँ कि सब कुछ थोड़ा बहुत करना चाहिए <laughs> हर किसी को, तभी उस चीज़ की आदत रही तभी आप कर पाएंगे, आदत रहेगी तो ही। इसका ये फर्स्ट टाइम इतना सारा मेकअप हो रहा है, इसको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी, बहुत ही ज़्यादा। तो फ़िलहाल हो गया इनका मेकअप। इनके स्कूल पर है एनुअल फंक्शन, तो देखिए कितनी सुंदर लग रही है मेरी बेटी <laughs> नज़र ना लगे। ये देखिए फाइनल लुक इनका। हेयर क्लिप इनका ऐसे ही, मैंने कोई वो नहीं किया, हेयर स्टाइल नहीं बनाया इसलिए क्योंकि हेयर स्टाइल इनका स्कूल पर किया जाएगा, तो इसीलिए मैं नॉर्मल बस क्लिप लगा दी हूँ वाइट कलर का। मैं सोची वाइट कलर का लगा दूँगी ना तो हो सकता है चल जाए, बट ये नहीं चला था, वो लोग अपने तरफ से हेयर स्टाइल बनाए थे, एनुअल फंक्शन था।
चलो भाग चला।
देखिए कितनी सुंदर लग रही है। <laughs> जा रही हैं दो बजे, दिन के दो बजे ये जा रही हैं और रात के आठ बजे आई थी। आठ बजे नहीं, साढ़े नौ बज गया था, आठ बजे की टाइमिंग थी बट साढ़े नौ बज गया था घर आते आते। तो जी यहाँ पे देख लेते हैं हमारा वेट। आप लोग बहुत बोल रहे हो कि दीदी आप बहुत स्लिम हो गए, बहुत स्लिम हो गए हो। हाँ जी स्लिम हो गई हूँ, काफ़ी स्लिम हो गई हूँ। आप लोग देख सकते हो मेरा वेट अभी तो फिफ्टी सिक्स हो गया था, आपको पता है, अभी देखिए फिफ्टी सेवन ही है। हाँ फिफ्टी सिक्स हो गया था मेरा। आ, थोड़ा सा अभी जंक फूड खाया था ना, चार पांच बार मेरा हो गया था, तो थोड़ा सा बढ़ गया, पूरा एक किलो नहीं बढ़ा है, कुछ ग्राम ही बढ़ा है, बट फिफ्टी सेवन पर आ गया है, आप लोग देख सकते हैं। बट फिर भी सही हो गया है मेरा वेट, अब काफ़ी परफेक्ट हो गया, बस थोड़ा सा इंचेस कम करना है।
देखा मेरा कितना वजन कम हुआ है। अगर मैंने थोड़ा सा ये लापरवाही नहीं करी होती ना तो मैं पचपन पे आ गई होती। आपको पता है मैं छप्पन तक आ गई थी <laughs> बट मैं दिखा नहीं पाई। मैं सोची बनाऊंगी बनाऊंगी वीडियो, फिर मैं करवा चौथ में व्यस्त हो गई, उसके बाद से फिर और खाना पीना हुआ ही <laughs> उधर भी जंक फूड खाया था काफ़ी, और कई दिन मैं रेस्टोरेंट भी गई। फिफ्टी सेवन हो गया फिर तो उनसठ था मेरा फिफ्टी नाइन था ना तो अभी फिफ्टी सेवन हो गया है। अगर मैंने लापरवाही नहीं किया होता तो चार पाँच किलो का, पाँच किलो तक का तो रिज़ल्ट मिल ही गया होता। बट कोई नहीं, अब क्या करना है? अब मुझे वेट पर ज़्यादा वो नहीं करना है, मुझे इंचेस ही कम करने हैं। और इंचेस भी मेरे कम हुए हैं, आपको पता है, मेरे इंचेस भी कम हुए हैं, मेरे हाथ पतले हुए हैं काफ़ी। ये मेरे हाथ पतले हुए हैं। तो इसको तो फ़िलहाल मैंने नापा नहीं था कि कितना था, कितना कम हुआ। <laughs> लेकिन लग रहा है, वो लगता है ना उससे कि हाँ इंचेस कुछ कम लग रहे हैं। तो इतना मेरा वेट कम हुआ है, तीन किलो। और चार किलो तक मेरा वेट कम हुआ था। अभी हफ़्ता भर नहीं हुआ। हफ़्ता भर नहीं हुआ, मैंने चेक किया था तो मेरा वेट छप्पन दिखा रहा था। बट उधर भी मैंने खाया, रेस्टोरेंट में गई, वो सब खाना पीना और आज तक लेके थोड़ा गड़बड़ ही मतलब आठ दस दिन से समझिए गड़बड़ ही चल रहा था। दस क्या मतलब पीहू का जब मैं लेने गई थी विंटर वाले कपड़े, तब भी मैंने बाहर खाया था। फिर दुर्गा पूजा में मैंने बाहर खाया और फिर यहाँ भी मैं तीन उन बार मैं फुल्की खाई थी। और एक दिन घर पे ही संडे को समो, समोसा पीहू ने मंगवाया था तो वो भी मैंने आधा खाया था। वो सब मैं दिखा नहीं पाई थी वीडियो में क्योंकि संडे को मैं जनरली वीडियो मतलब वो कैमरा उठाती ही नहीं हूँ वीडियो बनाने के लिए। सोची थी ब्लॉग में बताऊँगी बट इतना कहाँ ध्यान रहता है भूल गई। और उसके बाद से जिस दिन लिट्टी चोखा बना था उस दिन भी मैं लिट्टी चोखा बहुत भर भर के खाई। उस दिन तो मेरा पता नहीं क्या हो गया था यही हो रहा था बस खाओ खाओ इतना भूख लग रहा था उस दिन। तो उस दिन भी मैंने खाया फिर बाहर भी गई शाम को सामान लेने तो फुल्की खाई और सोया चाप खाया था। तो सोया चाप में भी मलाई लाई बहुत ज़्यादा होता है ना तो वो सब की वजह से फिर से वेट गेन हो गया। <laughs> बहुत तेज़ी से वेट गेन होता है। जब भी जंक फ़ूड आप खाओ ना, हफ़्ते पंद्रह दिन में ही दो किलो, तीन किलो आराम से वेट बढ़ जाता है। तो इस वजह से फिर इतना हो गया। तो खैर कोई नहीं, वेट का तो मुझे कोई वो नहीं है। और अगर आप लोग सप्लीमेंट्स को ले रहे हैं तो बिल्कुल मैं आप लोग को बोलूँगी कि जंक फ़ूड बिल्कुल बंद कर दीजिएगा, बिल्कुल भी मत खाइएगा। वो तो मैं अपना कम कर ली इसलिए मैं खा लेती हूँ, अब नहीं उतना वो करती हूँ क्योंकि जा बंद कर तो आप लोग बिल्कुल मत खाइएगा। जो भी इस सप्लीमेंट्स को ले रहे हैं, जंक फ़ूड बिल्कुल मत खाइएगा, नहीं तो फिर आपका वेट जो है घटेगा नहीं ज़्यादा। ठीक है। बाबा सो गए हैं, आप आ जाओ। मुझे इंचेस ही कम करना है, इसीलिए मैं जिम में जाती हूँ तो आप लोग देखते होंगे मैं हाथ का एक्सरसाइज ज़्यादा करती हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा हाथ का एक्सरसाइज और ये चेस्ट का एक्सरसाइज करती हूँ, क्योंकि इधर मेरे चौड़ापन है काफ़ी, ठीक है। और थोड़ा सा मुझे ये अभी पेट का भी करना है, क्योंकि यहाँ पर भी अभी इंचेस हैं, तो एक डेढ़ इंच और कम हो जाए ना तो बिल्कुल से परफेक्ट हो जाएगी बॉडी। और इतना वाला ही बॉडी मुझे अच्छा लगता है, थोड़ा सा भरा ही रहे, क्योंकि बहुत ज़्यादा दुबला पतला दिखना भी वो थोड़ा सा बीमारी टाइप का लगता है अच्छा नहीं लगता है। तो वैसा नहीं होना है। अभी भी बहुत परफेक्ट हो गया है बिल्कुल बॉडी, लेकिन थोड़ा सा अभी आ, करना है, हाथ वगैरह का मुझे और भी पतला करना है। वैसे मेरे हाथ पतले हुए हैं, काफ़ी पतले हुए हैं। तो ठीक है, आप लोग भी कई बार बोल रहे थे कि अपना वेट दिखाइए, वेट दिखाइए, ठीक है। तो हो गया मेरा वेट, तो अब इतना ही रहेगा। अब मैं वेट नहीं कम करना चाहूँगी, इसीलिए मैं जो वर्कआउट करती हूँ हाथ का ही करती हूँ, चेस्ट और हाथ पेट यही मैं ज़्यादा करती हूँ, क्योंकि मुझे यहीं के इंचेस कम करने हैं। अब मुझे अपने वेट नहीं कम करने, सिर्फ इंचेस ही कम करने हैं। तो मैं एक्सरसाइज सिर्फ यही कर रही हूँ जिम में कि बस इंचेस ही मेरे कम हो, ठीक है। तो आप लोग सप्लीमेंट्स को लीजिएगा, तो डाइट पर ध्यान दीजिएगा बिल्कुल। सबसे चाहेंगे इजाज़त। वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नहीं होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, फैमिली फ्रेंड में शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं एक अच्छे से ब्लॉग के साथ कल। आज के लिए बस इतना ही। Tata bye bye, love you guys, take care, bye bye.